नमस्कार मित्रान्नू अपल्या चानल मदे राम्दास अस्वले वीडियोज मदे मी आपलो प्रतमता स्वागत करतू आज मी मुहन मारूती दातीर या डालेम उत्पादक शेतकर्या कड़े आलो आये तीर आणार आहे गनोरे तालुका आकोले जिल्ला आममद नगर प्रतमता अपला परिचे करूंदे मी इमान मारूती दातीर मुकामपोस्ट गनोरे तालो का आकोले जिल्ला आममद नगर सरसरी आपन या जा बागे मदे उवाओत या बागे चेत्र किते आये शेत्र दीड यकर आये आने या बागे मदे एकंदर रोपांची संख्या किते आये 2,000 जाड़ देड एकर ना? 2,000 जाड़ देड एकर मदे 2,000 जाड़ांची लागवड तुमी केली तर यह साथी आपन कुंत्य प्रकार चांतर निवड़ल? मी 9,5 जाड़ निवड़ल यह नौ फूट 2,5 जाड़ चांतर निवड़ल? यह पत्ति नगऴली अंतर निवड़ल शरसरी अप्रयोग मालवड़ देड़ अपल्या निवड़ल्या मदे क्योव अपली चंगमिडाव तालुक यमदेश्टा निवड़ल नाई करन डालिमबाद चांतर है नेमी पक्षा जास्ता है आणि आगरिकल्चर खात्याने क्योवा शासना ने पुरस्कृत केलेल आंतर बाराबाय चावदा फुटाचा आए परन्तु बाराबाय चावदा फुटाचा आंतर जरी आसताना बागा टिकतील असा नही आणि पशिमारस्टरत क्योवा नगर जिल्या मदे डालेम उतपाद कांची क्योवा शेतकरेंची जमीन ही अतिशे कमीक शेत्र धारना है मंजेच जाला आलप भुधारक शेतकरे असमानता हील आणि या मोठे आंतरा मदे डालेम भागा ठेवने आज सक्चेस मिलत नाए तर तुमी ही साडेतीन बाय नव फूट हीजी लागवड कीले तर या आपन जी बहतो तर दोनी साइडने डृप पसर लेलाए तर या साडीने नेमकतुमी काय के लमक शेत्र डृप मजे डूनी वाज़ूने पसर नाचा उद्देश काय थोड़कत उद्देश आसाया ता साड़ी तीन फुट आंतर ठेवले मुलां मधी माला रवक तक था नारन तेचे मुड़ा मंग जाड़ा ना त्रास हुए। तेचे मुड़ा मी मेधी ड्रीप नहीं गेतले मंग साइडले गेतले। सगलत महतोसा मुद्धा तेनी माणिडा है। और अध्तापरंत शेतकरान ना हाच प्रावब्लेम हेतो। की जाडांचा मधे बुर्षी ड्रीप ही सेंटरला आसता। तेचे योगी नियोजन करून दूनी बाजुला ड्रीप टाकले। सगल्यात महातों जे गोष्ट मंजे त्यानी या ठीकानी साडे तीन फुटावर ज्हाड लावले कि जे रेकम्मेंडेशन इथा महारस्टामादे क्यो अब आर्तामादे कुनी करत नाई आणी अग्रिकल्चर खाताता मुलिच करत नाई युड़ करून देखिल त्यान फट्राण जी वर्षा पास्ते साप उता परेंत जाली आणी युड़ा करून दे जादानमादे छातनी नियोजन तुमी कसा केला अग्र निभड धारना करने साडिकाई नियोजन केला अथा पहले पिकाच़ट आमाल जास्त भान जालेले लेल नवतिया तिया आमी नौर्म करनार थोड़कियात आल्वेज आड़ा आमी गल्ली मद यहुंदियान आर ने फांदी यहुंदियान आर ने जे ने करूं फावर्नी साड़ित लासो ने मुझे ही दे केल अती exempt को शेला ने जॅच्छान उत्लष्टमों आर नियुजन साइए करण नवफोटचा गल्ली मद यहुंदि मद यहुंद कि अधिशे कमी आंतर ठीवन त्यान निते सेटिंग के लाई यह कारण आसे कि जाड़ान पूर्ण अपने उंची दिवून आनी साड़े पास सहा फुटा चा वर्ती जो विस्तार जाड़ान चा यह तो करने चा त्यान चा मानसा है आनी ट्रैक्टर ला क्यों माशागत करताना कर तूमाड़ान अफन स्लय्या है त्यान गदेशीप जो बीख का मेरे भी यहागत को अडेशी जो पांगल केली ती, मजी पढ़ पानी दिलावत, पांगल आगोदर केली ती, यद पानी तेरा मार्श लेगे थिलावत, अपन तेज दाली मुट पाद क्षेद करे तेज मन्ता, कि त्या पद दी न आणी मग त्याचा हर्वेस्टिंग अपन कदी केली, आता नौ सप्टेम्बर नौ सप्टेम्बर दो नादर विस्ट, एक विस्ट लाएक विस्ट, अप्टेम्बर मदे हर्वेस्टिंग तुमी केली, तर सरा सरी या प्रती जाड़ावर, किती उतमादन मिलादा तुमाला, माला, पाहला वर्षला, या एक जाड़ावर, दाते बारा किलो माल निजाल, 12 किलो माल सरा सरी मिलाला, आती शे चांगला रेश्वा आहे, करन पहला पिकाचा माना ने, आनी 12 किलो प्रती जाड़, उत्पन मिलावन तस सोपन आई, परूंतु तेन ने ते करून दाखोले, आती शे गुनवत्ता पुर्ण बाग अपनाला, हिर्वी गार बैगरण मेद मेहनती से फड़ाई, तर मी एक प्रश्ण अपनाला आजुन विचारुच्छी तो, कि जी गुनवत्ता तुमी फड़ान मेदे मिला उली, तर सरा सरी तुमाला, एकंदरित 20 किलो चा क्यारेटला काई रेट मिलाला, विच क्यारेटला, मीजाय रच हर्विष्टिंग मजे, वेपरन लास माल दिला, तो, साधरन, पंचन रुपे किलो, शी आनुरुपे किलो चा क्योल अशे दोन टपे मेदे हर्विष्टिंग जाला माज, हाँ, मंजे तुमाला आती शे त्या तुन्यन आती शे चांगले रे अर्थी माल विकला जातो, त्या अर्थी त्याओडा माला आती शे सुन्दर तुम जासला पाजिए, आनि ग्रोस उतपन्न तुमाला देड एकर मदे किती मलाला, आपले इच्छास लेतर सांगुशकता, परन तुमी आपनाले विचारतो, तीकी एकुन उतपन्न सरासरी कित अर्थी मलाला, आता पहले वर्षेच पीकोत माज़े, दोनाजर जाड़े, आनि माला पहले वर्षीच विच्टेन माल नेगाल, तुम्चे जवब पास अत्राशे रुपए चा असपस क्यारेट ने पाज़े जाले, यकुन विच्चे माना, आत्राशे एकुन विच्चे सर आतोशी गोष्टाए कि यह मदे खोटे पना, क्यों आतिशोक्ति नाई, कारण मी स्वता डाले मुत्पदका है, त्याची रेंच मलम आईते है, परन्तु त्याननी यह प्रतिकुल परसिती मदे यहुड़े उत्पदन मिलावले, आतिशे कमी शेतरा मदे, आनि यह मदे लक आतिशोक्ति नाई, कारण मी यह पाप्तित तरी कुट अजुन बगितला नाई, कारण इस्राइल मदे यह पद्दतिने शेती केली जाती, मात्र आपला अग्रिकल्चर खात, यह चाउदावाई बारावर्च आडुन बसलाई, यहले 25 वर्षा पासुन, त्यान्चा हाच र बारावाई चाहुदा छा अंतर ठेवा अग्रिकल्चर खात, यह पाइदा शेतकर नाई, तोटा किती ओतो यह चाई कोना अला, स्वर्षूतक नाई, आणि ही दूर्दै वाबाई, अपले यह चाउदावाई बदल काराईला तायर नाई, पर तो दा तिर सारके शेतकरी, क्वाएंध। यह पद ती पेक्ष्या काई बदल करूने आस माला न क्यो आतात। यह पदल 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 करूने आस माला न क्यो आतात। सब्सक्राइब करा। यह पदल करूने आस माला न क्यो आतात। आनी दात्तिर पदला नेमकी हीज गोष्ट आती शे सुन्दरी तकीले आई। यह जे जाड उवद इसते। तर यह बावद आपन त्यानना यह विचारू कि यह नंतर आता आपला नियोजन कसास नराई। आता आमचे यह बागाचे बाप्तित। पईले पिकोत उन्ची जासते वाडले लिनावती। आता आमचे एक पईला हरुष्टिं होंगी लेले। आता यह नंतर आमी दुसर एकतार उवर टाखना रहे। पईले साधरन यह उन्ची वर के आँखिन एक फुट और आमचे शिंगल एक तार आमी टाखनार आई। आन त्या सिंगल तारेला आमी पांदे बाणनारी। यह आगो दर जी आपन हर्विष्टिंग केल तर त्या हर्विष्टिंग ला सरसरी तुमाला 12-15 किलो जी मिलाली वाराती 15 किलो चुछ तर आता जी काडी आती शे सुन्दर जी काडी तायर दाली आई परिपको देखिल दालिये तर यनंतर तुम्हे तुम्ही बागा क्यों धर्ना आणी चाट्नी कदी करना आता आमी चाट्नी शादर एक फेपरारी पसुन चालू करना आणी पंद्र पंदर किती किलो माल मेलावनेची तुमची आपेक्षा है याज मिया आता यह जाडन सटी फारतर पहले पिकामाला दाते बार किलो मिलाले आम आता पंदर थी 20 किलो जार नारी फक्त येज कारनास जास्त फल दरूने साइज वतने रोगला बली पड़ता जाड आनी जास्त आपेक्ष पहलां ची पहलां ची पहलां ची साइज हुना याथी शे मातों ची बाबाई आनी तीच क्वालिटी आनी रेट मदे खुप मोटा फरक त्या दूस्त ना पड़तु मनूं सरासरी 15 किलो जरी रेशो तुमाला नवीन परत ये नार्या सिजन ला मिलाला तरी याथी चांगल उ शेतकरी आये ती डालेम शेती में यू पाता है जांचा बागा या आगो दर नश्ट जाला ता नवेन जानना बागा लावाई चाहे तर तेंचा साथी कोंता संदेश द्याल तुमी संदेश आता शेतकरी लापस नी पड़नास वाटत नहीं माला येचा कारना से मिहा बाग ये करीत कि डालेगक पोखडे तों उचल नार अंजादखलनी आंजादखलनी उन टाकनार मगे बुर्श आनुन टाकनार बागा माधे ओर आउशाद मार नार बुर्श जाला आटे करनार अँजाद मरनार कि अगदी बरवर आए करन डालेंबाला शगल्यात घातक जे आए ते बुर्शी आए आनि जर जमीने में वेवल्या प्रकारच जर बुर्शी निर्मान जाल्या तर बागान ना धोका तैर होतु आनि त्या बदल त्यांच त्यानी या शगल्या गुष्टिंच होने से हरकत नहीं